हेलो दौस्तों वेल्कम तो गेरफ्रिक मैं हूँ इस समय महिंदर के पावेलियन पे और जो गाड़ी आप सामने देख रहे हैं यह एक यूवी 100 इस एवी वीकल जिसका पावर ओट्पुट है अरौंड 40 KV और प्रोड्यूस करती है अरौंड 120 एनम अफ टॉक रेंज इसका अ for the smaller family who commute daily to mall school और चोटों मोटे distance cover करने के लिए साहिए में इसका आगे से आपको look दिखाता हूँ it is exactly the KUV जो ग्रिल में treatment दिया गया है यह जो आप blue arrows देख रहे हैं यह glow होते हैं और यह सामने का ग्रिल normal KUV से normal KUV से distinguish करने के लिए जो इसमा हाइलाइट दिये गया है design pattern में यह blue highlights है जिससे you can make out that it's a electric vehicle और यही चीज़ आपको continue मिलेगी इसके wheel cap में अब दूसरे साइड में अगर आगर आप देखेंगे तो यह आपको charging का option यहाँ पर मिल जाएगा साइड से अगर गाड़ी को देखें तो आपको कोई changes इसमें नहीं मिलेंगे जो थोड़ी बहुत detailing करी है to stand out as a electric vehicle यह जो आप blue highlighted areas देख रहे है design pattern इनकी वज़े से गाड़ी आप make out कर सकते हैं कि इस से electric vehicle पीछे से ही देखिए इस गाड़ी को exactly के यूवी पेट्रोल की तरह ही दिखती है एक interesting पार्ट जो मेरे को इसका design का लगा वो है इस पे positive और negative का sign that gives you an indication that's a electric vehicle again rest अगर आप इसको चारो तरफ से गाड़ी को देखें तो यह exactly के वी पे ही बनी हुई है अई अब थोड़ा आपको इसको interior दिखाते है so if you open the door oh I think it's locked so we'll try from another side so this is the interior gear है जो black and dark gray shade में दिया है combination में seats काफी अच्छी लग रही है seat quality काफी अच्छी है dashboard को और तरिकी से देखें जो इसका gear lever है obviously it's a automatic transmission तो इसमें जो modes है reverse neutral parking जैसा की के 100 में आता उस ही थाप से इसको दिया गया है तो आई अब आप उसको इसका पीछे का interior दिखाता हूं oh god again it's locked चलिए आपको यहीं से एक overview देता हूं पीछे का sitting capacity और interior जादा changes कुछ भी नहीं other than the color of the seat fast charging capacity का सकते हैं इसके 80% तक हो जाती है within 60 minutes that's what company says the eqv100 comes with smartphone connectivity और आपको इसमें remote diagnostic मिल जाएगा engine का sorry engine नहीं आपकी motor का केबन प्री कूलिंग आप कर सकते हैं आप के थ्रू और रिमोट ली डूर को लॉक अनलोग भी कर सकते हैं location tracking या driving pattern इस अब अब्डेट्स आपको आप पे मिल जाएंगे और साथ महीं आप बैट्री के status level भी check कर सकते हैं so now about the pricing so this car has been launched at the price of 8.25 x showroom which is which makes it the most cheapest electric vehicle in india so दोस्ता आप बताएं आपको इस गाड़ी कैसी लगी आपको इस गाड़ी के बारे में और कोई जानकारी चाहिए या कुछ information चाहिए तो आप comment section में हम से पूछ सकते हैं हम उसको जल्द से दल answer करने कोशिश करेंगे और एक detail review भी इस गाड़ी का आपके पास जल्द ही लेकर आएंगे please share this video give us a like and share with your friends subscribe to gearflick and have a good day